हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका Maths एजुकेटर अक्षय अग्रवाल। एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का लर्न फन कॉमर्स वाले चैनल पर। तो बच्चों, जैसे कि आप लोगों ने कॉमर्स स्ट्रीम चूज करी है, अब यहां पर हमें अपने तीन मेन सब्जेक्ट तो बिल्कुल क्लियर रहते हैं कि Business Studies, Economics और अकाउंट्स तो हमारे रहेंगे ही रहेंगे। बहुत सारे बच्चे इस चीज़ को लेकर के कंफ्यूज रहते हैं कि अगर मैंने मैथमेटिक्स को चूज किया तो मेरे पास फ्यूचर में क्या कौन-कौन से करियर ऑप्शन रहेंगे, और अगर मैं Maths ऑप्ट नहीं करता हूं या Maths चूज नहीं करता हूं तो क्या प्रॉब्लम आएगी, क्या मैं कॉमर्स की फील्ड में सक्सेसफुल नहीं हो पाऊंगा, क्या मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट या जो भी मेरे मन में चल रहा है क्या मैं वो चीज़ नहीं बन पाऊंगा। इस बात का जवाब इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा सवाल आप लोगों से है कि आप लोग Commerce with Maths या Without Maths में से कौन सा ऑप्शन चूज करने की सोच रहे हैं। बाकी इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल क्लैरिटी आ जाएगी आपके मन में कि भाई अगर मैं Without Maths भी जाता हूं तो हमारे पास बहुत सारे करियर ऑप्शन अवेलेबल रहेंगे, और अगर विद Maths जाते हैं तो बढ़िया ही बढ़िया है, मतलब कि सभी ऑप्शन ओपन रहेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Without Maths पर, ठीक है। देखिए बच्चों, यहां पर इस चीज को समझना है कि मैथमेटिक्स किस चीज में इंपॉर्टेंट होती है। देखिए, मैथमेटिक्स का जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल है वो आपका Economics के सेक्टर में हो गया, फाइनेंस के सेक्टर, सेक्टर में हो गया और स्टैटिस्टिक्स के सेक्टर में है। तो अगर Economics, फाइनेंस और स्टैटिस्टिक्स इनमें से किसी सेक्टर में आपका ड्रीम है तो आपके लिए Maths एक अच्छा ऑप्शन होता है। कॉमर्स के साथ में Maths एक बहुत जरूरी और एक अच्छा ऑप्शन है। लेकिन इसके अलावा अगर आपको for example management related course या बहुत सारे ऐसे कोर्स है, जैसे कि मैं बात करूं फॉर एग्जाम्पल आपको बीकॉम करना है, ठीक है, एक सिंपली आपको बीकॉम करना है यानी कि बैचलर इन कॉमर्स, तो यहां पर आप सिंपली Without Maths आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। बीबीए करना है यानी कि bachelor in management business administration, एक तरीके से बोला जाए bachelor in business administration, business से रिलेटेड चीजें आपको समझनी है, उसके बारे में डेप्थ में समझना है, तो आपको यहां पर Maths की जरूरत नहीं है। चार्टर्ड अकाउंटेंट अगर मैं बात करूं, यहां पर Without Maths वाले बच्चे भी सीए करते हैं और विद Maths वाले बच्चे भी सीए करते हैं। एक्चुअल में होता क्या है कि कुछ कुछ जगहें होती हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट में, सीए की प्रिपरेशन में, जहां पर Economics में आपको स्टैट्स की जरूरत पड़ती है। तो मतलब अगर आप मैथमेटिक्स में स्टैटिस्टिक्स भी ठीक तरीके से सीख लेते हैं तो Without Maths वाला बच्चा भी इनमें से किसी भी ऑप्शन में बड़े इजीली जा सकता है। कंपनी सेक्रेटरी हो गया, वहां पर आपको Maths की जरूरत नहीं पड़ेगी। ट्रैवल एंड टूरिज्म, अब आज के टाइम पर आप देख सकते हैं कि कोई भी कंट्री है, है ना, उसकी ग्रोथ डिपेंड किस पे करती है बच्चों, कि कोई स्टेट है उसमें कितना टूरिज्म आ रहा है वहां से, ठीक है। तो बच्चों इस फील्ड में भी आपके पास बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन होते हैं ट्रैवल एंड टूरिज्म के केस में, आ, फील्ड में जहां पर आप बहुत ट्रैवल प्लानिंग करते हो, बहुत सारी चीज़ें ट्रिप से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। इसके अलावा इवेंट मैनेजमेंट, अब भाई शाहरुख खान को कोई पार्टी करनी है तो अब शाहरुख खान खुद सब कुछ थोड़ी मैनेज करेगा, वो क्या करेगा, वो एक इवेंट मैनेजर हायर करेगा जो पूरी की पूरी प्लानिंग्स करेगा। तो आज के टाइम पर इनका भी बहुत ज्यादा करियर में स्कोप है। ये सब चीजें आपको यहां पर मैथमेटिक्स की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। जर्नलिज्म का कोर्स हो गया बच्चों, वहां पर आपको Maths की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। इसके अलावा अगर आप लॉ करना चाहते हैं तो एलएलबी एक ऑप्शन है। इसके साथ साथ इंटीग्रेटेड कोर्सेज में आप बीए एलएलबी कर सकते हैं या बीबीए एलएलबी कर सकते हैं, ये भी आपके पास अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। एनिमेशन एंड मीडिया, आज के टाइम पर ग्राफिक्स डिजाइनिंग, बहुत सारी ऐसी फील्ड है आप देख सकते हैं जहां पर एनिमेशन और मीडिया के थ्रू लोग करियर में बहुत अच्छा कर रहे हैं। तो ये भी इसके लिए बच्चों आपको Maths की जरूरत यहां पर नहीं है। सिमिलरली फाइन आर्ट्स हो गया, फैशन डिजाइनिंग, बहुत सारे बच्चों का शौक होता है कि भाई मुझे फैशन डिजाइनिंग में जाना है, ठीक है, या फिर हॉस्पिटैलिटी से रिलेटेड कोर्स हो गए, सोशल वर्क, ठीक है। आप सोशल वर्क का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आपको समाज सेवा कुछ करना, नहीं, सोशल वर्क के स्पेशल कोर्सेस होते हैं बच्चों जिसके थ्रू आप एक बेहतरीन बड़े से बड़े एनजीओ वगैरह में एक अच्छा खुद का एनजीओ ओपन कर सकते हैं या बड़े से बड़े एनजीओ में काम कर सकते हैं। तो उसके लिए सोशल वर्क आप यहां पर मतलब कि इस पर कोर्स भी होते हैं जो कि आपके एमएसडब्ल्यू हो गया, ये कोर्स भी है, इनको आप कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन बच्चों आपके पास Without Maths है, यहां पर आपको Maths की जरूरत नहीं है। अब आपको ऑप्ट करना है कि इस कैटेगरी में या इस कैटेगरी में किसमें आपका सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है। जिसमें अगर आपका इंटरेस्ट आ रहा है तो आप उसके अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं कि यार मैं Maths लूं या नहीं लूं। देखो एक सिंपल सी बात है, Maths मैं ये नहीं बोलूंगा कि बिल्कुल आसान होती है यार, कुछ भी नहीं है, ऐसा नहीं है। Maths जिनको डिफिकल्ट लगती है उनके लिए एक्चुअल में वो रहती है फिर, ठीक है। स्टार्टिंग से हमारा माइंडसेट बन गया कि यार डिफिकल्ट है तो फिर तो वो डिफिकल्ट ही लगेगी। तो अगर ऐसा लग रहा है कि यार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो छोड़ सकते हो, और आप इतने सारे करियर ऑप्शन बहुत सारे और भी हैं, ठीक है, जिनमें आप जा सकते हैं, ठीक है। तो ये Without Maths बच्चों आपके पास ऑप्शन है। अब बारी आती है विद Maths में क्या फायदे हैं अगर आपने मैथमेटिक्स को लिया है। सबसे पहली बात तो Maths वाले बच्चों के लिए सभी ऑप्शन हमेशा के लिए खुले रहते हैं, चाहे वो Without Maths वाले ऑप्शन हो या फिर विद Maths वाले ऑप्शन, दोनों ही ऑप्शन आपके लिए मैथमेटिक्स में ओपन रहेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले सभी ऑप्शन आपके पास Maths वाले बच्चों के लिए ओपन है, लेकिन अगर आपको फॉर एग्जांपल बीकॉम ऑनर्स करना है, ठीक है, लाइक Economics में आपको बीकॉम ऑनर्स करना है, ठीक है, मतलब कि एक होता है ना, तो अगर इस केस में जैसे कि मैंने बताया कि Economics हो गया, फाइनेंस हो गया, स्टैट्स हो गया, इन फील्ड्स में जहां पर भी डेप्थ में Economics पढ़ोगे, डेप्थ में फाइनेंस पढ़ोगे, डेप्थ में स्टैटिस्टिक्स पढ़ोगे, वो आपका Maths वहां पर कंपलसरी हो जाता है, ठीक है। तो स्टैट्स तो अपना आप में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। तो ऐसे फील्ड में आपको बीकॉम ऑनर्स के लिए बहुत सारे दिल्ली यूनिवर्सिटीज के कॉलेज हैं जहां पर आपको Maths की जरूरत होती है, ठीक है। कुछ कॉलेज ऐसे हैं जो बीकॉम ऑनर्स without maths भी करवाते हैं, लेकिन एक सिंपल सी बात है कि जब मैंने बताया कि Economics, फाइनेंस, स्टैट्स इन सेक्टर में खासा जरूरत होती है Maths की, तो आप उसके अकॉर्डिंग ऑप्ट करें, ना कि कॉलेज में मिल जा रहा है तो उसके बेसिस पर। उसके अलावा बीए Economics, ठीक है, जैसे हो गया BA stats, bachelor in, bachelor in arts का मतलब यहां पर ये नहीं कि आप स्टैट्स में भी आप बीए कर सकते हैं। BCA bachelor in computer application, जी हाँ, अगर किसी भी बच्चे को आ, ये है कि भाई मुझे बहुत ज़्यादा साइंस फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं पढ़ी आपने और आपको ये है कि आप Commerce के साथ में आ चुके हैं और आपको आगे पर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखनी है, बीसीए करना है, एमसीए करना है, आप एक अच्छे प्रोग्रामर, अ, और डेवलपर बनना चाहते हैं, तो उस केस में आपके लिए बीसीए भी यहां पर एक ऑप्शन ओपन रहता है। तो Maths अगर आप लेंगे तो बीसीए आपके पास ऑप्शन ओपन रहेगा। इसके अलावा बीबीए फाइनेंस हो गया। नॉर्मल बीबीए में आपको जरूरत नहीं पड़ेगी Maths की, लेकिन अगर आप स्पेशली बीबीए फाइनेंस करोगे, ठीक है, bachelor in business administration in finance, उस केस में आपके पास जरूरत है Maths की। एक्चुरियल साइंस अपने आप में वर्ल्ड की हाईएस्ट पेइंग जॉब है बच्चों। अगर मैं बात करूं एक्चुरियल साइंस वर्ल्ड की हाईएस्ट पेइंग जॉब की कैटेगरी में आता है, तो इसके लिए Maths आपका मैंडेटरी है। बहुत कम लोग इसको करते हैं, लेकिन ये वन ऑफ the बोल सकते हैं कि वर्ल्ड की हाईएस्ट पेइंग जॉब में से एक है। बीबीई हो गया, bachelor, bachelor in business economics, business economics आप कर सकते हैं। बीएफआईए और यहां पर बिजनेस फाइनेंस इन्वेस्टमेंट और, अ, एडमिनिस्ट्रेशन, इसमें भी आप बच्चों जा सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन आपके पास Maths वालों के लिए एडिशनल ओपन हो जाते हैं, बाकी नॉन Maths वाले ऑप्शन तो ओपन रहेंगे ही रहेंगे। तो अगर आप इन चीजों को ऑप्ट करते हैं तो आपके लिए बहुत बेहतर है। बाकी आप चूज करिए कि इनमें से किसमें आपका सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है, उसके बेसिस पर आप विद Maths या without maths, वो आपकी चॉइस है। और इसमें आपको किसी का प्रेशर नहीं लेना, खुद से डिसाइड करना है कि मुझे क्या ऑप्ट करना चाहिए और क्या ऑप्ट नहीं करना चाहिए, अपने बेस्ड ऑन your interest. चलिए अब बात कर लेते हैं आपको बच्चों कि आप लोग के लिए खुशखबरी है कि हमने एक BELIEVERS BATCH जो Commerce का अपना स्टार्ट किया है, उसमें जो ऑफर चल रहा था उसकी वैलिडिटी बच्चों हमने थर्टी ऑफ अप्रैल तक बढ़ा दी है। अब क्या है BELIEVERS BATCH? BELIEVERS BATCH हमारे लर्न एंड फन का class 11th का Commerce का एक ऐसा बैच है जिसमें हम आपको सीयूईटी लेवल की क्लासेस करवा रहे हैं। जी हाँ, मतलब कि अगर आपको क्लास ट्वेल्थ के बाद सीयूईटी की प्रिपरेशन करनी है तो डायरेक्ट आपको 11th से ही इस चीज के लिए तैयारी शुरू करवा दी जाएगी, जिसमें Maths मैं पढ़ा रहा हूं और, अ, Tanya ma'am English, Ujjwala ma'am economics, बाकी Business Studies और अकाउंट्स के भी टीचर आपके यहाँ पर पढ़ा रहे हैं, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर डिटेल लेक्चर्स आपको मिलेंगे, टीचर्स की Slides मिलेंगी और वन शॉट लेक्चर्स, ताकि आप चीजों को रिवाइज कर सकें। तो बच्चों ये कोर्स बहुत बेस्ट है आपके लिए अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम चूज किया है, क्योंकि मैंने देखा है कि कॉमर्स के लिए जो बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां पर कोई ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं है, ना तो अच्छे, आ, आपके मेंटोर वहां पर अवेलेबल है जो आपको गाइड कर सकें। और अक्सर कॉमर्स फील्ड बहुत अच्छी है लेकिन सही गाइडेंस ना होना, सही मेंटरशिप ना होना, जिसकी वजह से मैंने देखा है कि कॉमर्स वाले बच्चे अपने आप को कम महसूस करते हैं, ठीक है, और उनको लगता है कि मैं कम हूं, मेरे साइंस अच्छी नहीं थी इसलिए कॉमर्स लिया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपने कॉमर्स अपने इंटरेस्ट के बेसिस पर चूज किया है तो आप किसी से कम नहीं हो। और कॉमर्स की फील्ड में आप जो कर सकते हो वो साइंस वाला बच्चा भी नहीं कर सकता। एज अ साइंस स्टूडेंट मैं आपसे ये बोल, बोल रहा हूं, कोई और बोलता तो बात अलग थी। साइंस स्टूडेंट अगर आपसे बोल रहा है कि जो कॉमर्स वाले कर सकते हैं वो साइंस वाले भी नहीं कर सकते यार, ठीक है। तो इस चीज को अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है और एक सही मेंटोरशिप, सही गाइडेंस में आपको आना चाहिए, जो कि आपको इस फील्ड में कैसे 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 आप ग्रो कर सकते हैं, क्या बेहतर कर सकते हैं, उसके बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। चलिए तो बच्चों चैप्टर टेस्ट और चैप्टर नोट्स, प्रैक्टिस क्वेश्चन सब कुछ यहां पर अवेलेबल है। ये कोर्स थ्री ट्रिपल नाइन का है आपका टिल थर्टी अप्रैल। तो जल्द से जल्द कोर्स को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। बिलीवर ये कूपन कोड है, इसको इस्तेमाल करना है। तो नीचे पर एक नंबर चल रहा है 01247158250, इस पर कॉल या मिस कॉल करके आप कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से लिख करके बताइएगा कि आप Commerce with Maths या Without Maths में से किस ऑप्शन को चूज करने वाले हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, good bye, thank you so much.